हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस यूटूब चैनल में तो आज हम सीखेंगे कि कैसे हम लोग Microsoft Excel में Landscape Mode में कैसे किसी पेज को करते हैं दोस्तों इसे करने के लिए सबसे पहले आप Page Layout में क्लिक करेंगे और इस Page Setup में Second Option Orientation पे क्लिक करेंगे अब दोस्तों Portal और Landscape क्या होता है Portal मतलब किसी पेज की लंबाई को हम लोग ऐसा Height की तरह यूज करेंगे और Landscape मतलब उसकी लंबाई को हम लोग ऐसा Length की तरह यूज करेंगे मतलब की वो Horizontally होगा जैसे कि आप Figure में भी देख सकते हैं तो ये अभी Page Portal में है इसे Landscape में करने के लिए हमें बस Landscape में क्लिक करना है और ये हो जाएगा चेक करने के लिए हम लोग क्या करते हैं दोस्तों Ctrl प्लस पी जैसा कि आप देख सकते हैं ये Landscape में है ठीक है दोस्तों आज के लिए बस इतना ही बहुत बहुत धन्यवाद अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज इसे लाइक करें शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें Complete Basic to Advanced Excel Tutorial के लिए Description ज़रूर चेक करें और इसी तरह बहुत सारे Software Courses के लिए हमारे Website Mahagurus.com पे विजिट करें Thank you